Hi welcome to my channel. इस video में समझेंगे introduction of chapter 22 mensuration third surface area and volume of a right circular cylinder. तो ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर पहले पहले स्टार्ट करते हैं Right Circular Cylinder से। तो what is a right circular cylinder? एक Right Circular Cylinder कैसा होता है? तो देखिए यहाँ पर मैंने बनाया है कुछ सिलेंडर्स, ये तीनों के तीनों क्या है, सिलेंडर्स हैं, ठीक है। यहाँ पर किया क्या गया है, cylinder कैसे बनता है पहले ये समझ लीजिए। What is the, what is the origin, कैसे बना cylinder. Cylinder जो है एक मान लीजिए Surface लेते हैं सर्कुलर और उसको हम यहाँ पर रख लेते हैं, ठीक है। और ठीक इसी के ऊपर जो है एक इतने ही शेप का, इतने ही साइज का एक और cylinder हम ड्रा कर लेते हैं, मान लीजिए ए-, एक और सर्कल ड्रा कर लेते हैं और इसके ऊपर एक और सर्कल ड्रा कर लेते हैं। और ऐसे ही हम बहुत सारे सर्कल्स को स्टैक कर दें एक दूसरे के ऊपर और इनको ज्वाइन करने के बाद, ठीक है, मतलब कि एक सॉलिड ऑब्जेक्ट बन जाएगा यहाँ पर। और ये सॉलिड बनेगा ना, ये सॉलिड जो बनेगा वो एक cylinder होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो स्टैक करने का जो तरीका है सर्कल्स के पेपर्स का, मान लीजिए हम सर्कल का सर्कुलर, सर्कुलर शेप का हम पेपर लेते हैं और उसको ऐसे स्टैक करके रख देते हैं तो एक cylinder के शेप का बन जाएगा ये, इसी को बोलेंगे cylinder, ठीक है। तो हम इसको कई तरीके से स्टैक कर सकते हैं। एक तो इसके जस्ट ऊपर perpendicular साइज में कर सकते हैं, मतलब जस्ट इसके ऊपर देखिए कर रहे हैं, सा-, सारे सर्कल के सेंटर जो है मैच करेंगे, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर सबके सेंटर क्या कर रहे हैं, मैच कर रहे हैं। और ऐसे करके आप जो है और भी सारे सर्कल्स जो हैं आप यहाँ पर स्टैक कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे, ऐसे सर्कल्स को हम यदि स्टैक करते हैं एक दूसरे के ऊपर perpendicular रूप से, ठीक है, परपेंडिकुलरली यदि हम स्टैक करते हैं तो ऐसे cylinder को बोलते हैं Right Circular Cylinder। मतलब कि ये जो cylinder बना हुआ है इसमें सारे सर्कल्स जो हैं सेम Radius के हैं और ये एक दूसरे के ऊपर एकदम परपेंडिकुलरली रखे गए हैं, इसीलिए इसको बोलेंगे हम लोग Right Circular Cylinder। This is called right circular cylinder. Okay, this is right circular cylinder. Okay, तो यहाँ पर जो इसको क्यों नहीं Right Circular Cylinder बोलेंगे, देखिए क्योंकि यहाँ पर जो Radius है, ये जो Radius हम यहाँ पर ड्रा करेंगे, Base का ये जो सर्कुलर जो plane रीजन है, मतलब कि किसी भी cylinder के दो plane रीजन होते हैं, दो जो एंड पॉइंट्स होते हैं वो plane Surface होते हैं, और जो दोनों plane सर-, plane जो Surface होते हैं वो सर्कुलर होते हैं, ठीक है, cylinder के। और जो circular plane रीजन है उसका Radius होगा डेफिनेटली, और वो जो Radius होगा यदि उस Radius से सेंटर से यदि मिलाने वाली जो लाइन है, मतलब जो Axis है, यदि उनको ज्वाइन करें, तो मान लीजिए यहाँ पर हम इसको ज्वाइन करते हैं, यदि हम इसको ज्वाइन करेंगे और यदि ये 90 डिग्री एंगल बना रहा है, यहाँ पर, यहाँ पर ये 90 डिग्री बना रहा है, तो हम कहेंगे कि ये Right Circular Cylinder है। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है देखिए ध्यान से, यहाँ पर यदि हम सेंटर ले लें, ये वाला सेंटर यहाँ पर है, इसको हम एज्यूम कर लेते हैं ओ डैश और इसको हम मान लेते हैं ओ, ठीक है। यदि हम इन दोनों को ज्वाइन करेंगे तो क्या होगा, यदि इनको ज्वाइन करेंगे आप तो ये जो एंगल बनेगा वो 90 नहीं बनेगा, ये कुछ 90 से कम बनेगा, लेस है ये। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि ये 90 के इक्वल नहीं है, ये जो Axis जो है Radius से 90 डिग्री एंगल नहीं बना रहा, इसलिए हम कहेंगे कि this is not a right circular cylinder. और यहाँ पर तो ये नहीं ही है Right Circular Cylinder, क्यों? क्योंकि यहाँ पर तो आप ज्वाइन ही नहीं कर सकते। मान लीजिए ये है और आपका ये है, तो यहाँ पर तो कर्वी तरीके से ये perpendicular जाएगा, है कि नहीं? जैसे जैसे आगे बढ़ेगा वैसे वैसे ऐसे करके घूमते हुए जाएगा। तो ऐसा कोई perpendicular देखे हैं आप? नहीं देखे हैं, यहाँ पर लाइन नहीं बन रही है। तो this is also not a right circular cylinder. तो इनकी बात और इनकी बात हम इस चैप्टर में नहीं करेंगे। टोटली हमें बस केवल और केवल इस तरह के शेप वाले cylinder की बात होगी इस चैप्टर में, जिसको बोलते हैं हम लोग Right Circular Cylinder. तो अब इसके बारे में थोड़ा डिटेल में समझ लेते हैं। ये जो सर, ये जो cylinder है Right Circular Cylinder, इसके दो एंड होते हैं और ये सर्कुलर रीजन, सर्कुलर शेप के होते हैं, ओके, और plane होते हैं, ठीक है। और इसके बीच में जो ये सरफेस होता है चारों तरफ से, ये एक कर्वी, कर्वी सरफेस होता है, ठीक है। कर्वी मतलब कि मुड़ा हुआ, ठीक है, घुमा हुआ सरफेस है, तो इसको बोलते हैं हम लोग कर्व सरफेस, कर्व्ड सरफेस, ठीक है, जो कि यहाँ पर कर्व्ड है। सी यू आर आप बोल सकते हैं, C U R V E D, इसका spelling C U R V E D, curved surface, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं ना, जब, जब इसकी पूछता है कि what is the curved surface area of cylinder, तो हम क्या करते हैं, केवल ये जो कर्व्ड सरफेस है उसी का एरिया निकालते हैं, ठीक है। और जब पूछेगा कि what is the total surface area of the cylinder, तो क्या करेंगे आप, इस कर्व्ड Surface Area में जो चारों तरफ का जो ये एरिया है उसमें आप एंड पॉइंट्स का जो एरिया है, ये दोनों सर्कल्स का नीचे ऊपर का, इनको भी ऐड कर देते हैं तो टोटल Surface Area निकलता है, ठीक है। उसके बाद कभी-कभी ऐसा पूछ सकता है कि what is the area of the base, base किसको बोलेंगे। तो यहाँ समझते हैं कुछ ऐसे डेफिनेशंस जो cylinder से रिलेटेड हैं। पहला है यहाँ पर base, what is base. तो base क्या होता है, जो भी ये सर्कुलर जो एंड होते हैं उन दोनों में से कोई एक को हम बोल सकते हैं base, या दोनों जो है base ही माने जाते हैं, ठीक है। मतलब कि जिस पर रखा जाता है cylinder, जैसे cylinder रखा जाएगा तो अपने उसके base पर ही रखा जाता है, ठीक है।
तो उसी को बोलते हैं Base, करेक्ट। तो Base मतलब सर्कुलर होता है, वही सर्कल को बोलते हैं अपोजिट जो सर, जो एंड्स होते हैं circular ends, उसी को बोलते हैं Base. That's it, simple भाषा में। Axis क्या होती है? Axis क्या होता है कि दोनों जो सर्कल है, ये जो ऊपर वाला सर्कल है और जो नीचे वाला सर्कल है, इन दोनों के सेंटर को, दोनों के सेंटर को यदि मिला दें तो जो यहाँ पर जो line segment मिलेगी उसी को बोलेंगे Axis ऑफ the cylinder. मतलब ये जो आपका मिला इसको बोलते हैं axis of the cylinder, right. आगे बढ़ते हैं, Radius. Radius आप जानते हैं बिल्कुल, कोई दिक्कत नहीं, बताने की जरूरत नहीं। Height क्या है? Height यहाँ से लेकर के, Height जो बोलते हैं यहाँ से लेकर के ये जो होती है लेंथ, इसको बोलते हैं Height ऑफ the cylinder, ठीक है। इसके बाद समझते हैं कि what is lateral surface area. देखिए लेटरल Surface Area क्या होती है कि हमने पढ़ा था, जब मैं पढ़ाया था आपको क्यूबाइड और क्यूब, तो उसमें बताया था कि लेटरल Surface Area जो होती है वो four walls of the room, या फिर जो क्यूबाइड के फोर वॉल्स होते हैं, मतलब Base, Base के perpendicular जो सरफेसेस होते हैं उनको बोलते हैं लेटरल Surface Area. तो यहाँ पर perpendicular क्या है Base के, मतलब यहाँ पे मान लीजिए ये, ये Base हो गया सर्कुलर एंड, और इसका जो perpendicular, इस, इसके मतलब perpendicular मतलब क्या, ये जो डायमीटर है इसके perpendicular यदि ये सरफेस जा रहे हैं ऐसे, और फिर यहाँ पर ऐसे मिल रहा है, बन रहा है, तो यहाँ पर जो ये, यहाँ पर जो ये सरफेस जा रहा है ना, ये वाला, ये पूरा कंप्लीट जो यहाँ से सरफेस है, ये, ये पूरा सरफेस जो है, इसी पूरे सरफेस की जो एरिया होती है उसी को बोलते हैं curved surface या फिर लेटरल सरफेस। लेटरल सरफेस मतलब कि जो भी curved surface होगा उसी को बोलेंगे लेटरल सरफेस। तो समझ में आ गया होगा आपको कि ये जो curved surface है उसी को बोलते हैं लेटरल सरफेस। जब पूछेगा कि what is the lateral surface of the cylinder, तो समझिएगा कि curved surface of the cylinder पूछा है। मतलब कहने का मेरा ये है कि curved surface को ही हम बोलते हैं एक अलग भाषा में, एक अलग लैंग्वेज में lateral, lateral surface of the cylinder. ये दोनों जो हैं एकदम सिनोनिम है एक दूसरे के, एकदम सेम अर्थ में आप यूज करिएगा, समझिएगा, ओके। अब आगे पढ़ते हैं, ये मेन जो पॉइंट है हमारा, हम इसका डेरिवेशन समझेंगे कि cylinder का जो Surface Area होता है उसका फॉर्मूला कैसे ड्राइव करते हैं, ठीक है। तो अभी दूसरे स्लाइड में ओके, तो अब यदि बात करें हम Surface Area की, तो तीन तरह की Surface Area होती है। पहली जो Surface Area होती है वो होती है surface area of each base, surface Area of the base. तो दो Base होते हैं और दोनों Base की एरिया जो है सेम होती है। आप जानते हैं कि सर्कुलर जो ends होते हैं वो सर्कल के शेप के होते हैं, तो सर्कल का जो एरिया का फॉर्मूला होता है वही लग जाएगा और surface area of the base निकल जाएगा। मतलब कि इसको आपको सॉल्व करना है तो बस आपको पाई आर स्क्वायर इस फॉर्मूले का यूज करके सॉल्व करना होगा, ठीक है। सेकेंड, मतलब कि यदि आपको ये पूछ दिया कि what is the surface area of two ends of the cylinder, तो क्या करेंगे, pi r square plus pi r square, दोनों को जोड़ना पड़ेगा तो टू पाई आर स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब दूसरा जो Surface Area होता है वो होता है curved Surface Area, जो आप हमेशा क्वेश्चन पूछेगा curved Surface Area निकालने के लिए, या फिर पूछेगा लेटरल Surface Area, ठीक है। तो curved Surface Area को ही बोलते हैं लेटरल Surface Area, मैंने बता दिया आपको। तो curved Surface Area, यदि अब ये यूज होगा curved Surface Area, अब हम इसको डिराइव करेंगे कैसे निकलेगा, ठीक है। तो curved Surface Area जो होता है वो किसके बराबर होता है, तो ध्यान दीजिए यहाँ पर जो cylinder बना हुआ है इसको हम यदि यहाँ बीच से काट दें, यहाँ पर इसके यहाँ पर बीचों बीच से काट दें, मीन्स यहाँ से लेट सपोज, और तो ये सर्कुलर जो एंड है वो कट करके क्या हो जाएगा, ये कट करके इसे फैला सकते हैं ना पेपर की तरह, मतलब इसको यदि हम फैलाएंगे तो क्या होगा, ध्यान दीजिए ये बिल्कुल ऐसा बन जाएगा। इसमें यहाँ बनाने वाला हूँ आपको, यहाँ से ये ऐसा होगा, फिर ये ऐसे हो जाएगा, फिर यहाँ से ऐसे, फिर ऐसे हो जाएगा। मतलब कहने का मेरा ये है कि यहाँ से जो ये पॉइंट है वो ये वाला होगा, ये जा करके ऐसे, और ये जो दूसरा वाला पॉइंट है वो ऐसे फैल जाएगा इधर आकर के। मतलब ये जो लेंथ होगी ये वाली, मतलब कि ब्रेथ होगा एक्चुअली इस रेक्टेंगल का, ठीक है। तो मतलब कहने का ये है कि यदि आप cylinder को बीच से फाड़ दोगे, आप इसे आ, मतलब कि काट दोगे एक्चुअली कैंची से, मान लीजिए एक पेपर का बना हुआ cylinder है और ऊपर से भी ओपन है नीचे से भी ओपन है, और आप बीच में से काट दिए तो क्या होगा, वो एक बन जाएगा रेक्टेंगल, और रेक्टेंगल यदि बन जाएगा तो इस शेप का होगा, और इस रेक्टेंगल का जो लेंथ और ब्रेथ होगा वो हम निकालना चाहेंगे। तो इसका मान लीजिए कि ये वाला, इसको हम बोलते हैं, मान लीजिए ये ये जो पूरा है कौन सा बड़ा है, ये लेंथ है, इसको मान लेते हैं लेंथ, किसी को एक को लेंथ मान सकते हैं और एक को ब्रेथ मान सकते हैं, और इसको मान लीजिए ब्रेथ, ठीक है। तो यदि हम इसको लेंथ मानते हैं, इसको ब्रेथ मानते हैं, तो ये जो लेंथ होगी वो किसके बराबर हो जाएगी, एच के बराबर हो जाएगी, क्योंकि हम जानते हैं कि इस cylinder में जो Height है वो ये है, ठीक है, और Radius आपका तो यहाँ से लेकर के और यहाँ तक होता है Radius. तो Radius का यूज कहाँ पे होगा, आप जानते हैं कि यहाँ से ये जो पेरी, ये जो चारों तरफ की जो लंबाई है ये वाली, इसको इसको बोलते हैं पेरीमीटर। तो पेरीमीटर जो होता है, ये जो लंबाई है वही ये है, ब्रेथ है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक, ठीक है। मतलब इसको जब आप काट कर जब फैलाए हैं तो ये पूरा बी, बी बन गया है, ब्रेथ, ठीक है। तो ये जो ब्रेथ बना हुआ है, इस ब्रेथ का इक्वल, ब्रेथ जो है इक्वल टू है वो सर्कमफ्रेंस ऑफ द सर्कल, ये जो Base है सर्कमफ्रेंस ऑफ द Base. इसका मतलब कि आप इस, इस, इस रेक्टेंगल की एरिया फाइंड कर लेंगे तो आप इसके, इसका जो है इस Cylinder का curved Surface Area फाइंड कर लेंगे, है कि नहीं। तो इसका मतलब कि इसकी एरिया जो है curved Surface Area of the cylinder, of the, of the cylinder वो इक्वल हो जाएगी, अ, area of the rectangle, area of the rectangle, जो हमने यहाँ पर रेक्टेंगल बनाया है इस रेक्टेंगल का। तो यहाँ पर रेक्टेंगल का जो एरिया होता है हम जानते हैं क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ। तो यहाँ पर जो लेंथ है वो Height के बराबर है, राइट। यही Height तो यहाँ पर रहेगी, ये वाली Height, तो ये हो गई Height मल्टीप्लाइड बाई बी, जो ब्रेथ है वो ये जो चारों तरफ का जो ये सर्कमफ्रेंस है, इस Base का जो सर्कमफ्रेंस है वही लंबाई तो फैल गई है ना यहाँ पर बी के रूप में। तो बी को हम टू पाई आर लिख सकते हैं, means circumference of the circle, और इन्हीं को मल्टीप्लाई कर देंगे तो मिल जाएगा आपको टू पाई आर एच, मतलब थोड़ा सा अरेंज करके लिख देंगे तो, तो ये जो टू पाई आर एच है यही फॉर्मूला है Surface Area ऑफ द, मतलब ये curved Surface Area of the cylinder और lateral Surface Area of the cylinder, दोनों एक ही चीज होती है। मीन्स यहाँ पे लिखता हूँ शॉर्टकट में surface, sorry curved Surface Area C S A is equal to lateral Surface Area L S A, ये दोनों के दोनों क्या होते हैं, इक्वल होते हैं और इक्वल टू होते हैं two pi R H. Okay great, हमें समझ गए कि टू पाई आर एच के बराबर होगा curved Surface Area। अब जो थर्ड जो Surface Area है जो आप समझेंगे और जो निकालेंगे हमेशा, वो है आपका total Surface Area, total Surface Area of the cylinder, total Surface Area of the cylinder. तो यहाँ पर टोटल Surface Area क्या होता है, देखिए curved Surface Area और जो circular ends हैं उन दोनों को यदि ऐड कर दें एरिया तो हमारा टोटल Surface Area इस Cylinder का निकल जाएगा। टोटल का मतलब है कि पूरा Cylinder का जहां भी सरफेस है Cylinder का उन सब का एरिया, तो मतलब ये इक्वल हो जाएगा curved Surface Area plus two times area of the Base, area of, area of the Base, area of the Base. Okay right. तो curved Surface Area कितना होता है, two pi R H plus ये होता है कितना, two pi R square, area of the Base कितना है, पाई आर स्क्वायर, तो ये उतना हो जाएगा। इसमें से हम टू पाई आर कॉमन ले सकते हैं, तो टू पाई आर यदि हम कॉमन ले लेंगे तो यहाँ देखिए टू पाई आर कॉमन लेंगे तो इसमें से बचेगा एच प्लस इसमें से टू पाई आर कॉमन लेंगे तो यहाँ आर स्क्वायर है तो आर बच जाएगा एक। तो कहने का मतलब है ये जो फॉर्मूला बना है two pi R in bracket H plus R, यही है formula total Surface Area of the cylinder find करने का।
और यहाँ पर एक बात ध्यान रखिएगा, या तो आप इसको याद कर लीजिए या फिर केवल यही याद कर लीजिए कि curved Surface Area में हमें ऐड करना है 2 times area of the base. तो ये समझने के लिए बेहतर रहेगा आपको हर जगह, ठीक है। तो कभी-कभी ऐसा भी होता है कि टोटल Surface Area पूछता है लेकिन ओपन cylinder होता है, तो ओपन cylinder रहेगा तो ऊपर वाले का नहीं जोड़ेंगे, इसीलिए हम यहाँ पर जब ओपन रहेगा cylinder तो Surface Area निकालना होगा, तो ऊपर का जो सर्कुलर एंड है उसका Surface Area हम घटा देंगे। इसका मतलब कि केवल यदि ओपन रहेगा तो हम ऐसा करेंगे, curved Surface Area में ऐड कर देंगे केवल पाई आर स्क्वायर, मतलब टू, टू पाई आर स्क्वायर नहीं करेंगे, केवल एक ही पाई आर स्क्वायर ऐड करेंगे। तो ये समझना होगा आपको, ठीक है। इसीलिए ये वाला फॉर्मूला इस तरह से समझना जरूरी होता है। जब ओपन cylinder रहेगा तब ये लगेगा ओपन cylinder. तो हमें समझदारी के काम करना है, जैसे क्वेश्चन पूछेगा उस तरह से सॉल्व करना होगा, ठीक है। तो हम ये समझ गए, आगे बढ़ते हैं। Surface Area of Hollow cylinder, ठीक है। तो अब हालो जब cylinder रहेगा तो Surface Area कैसे निकालेंगे, उसमें क्या-क्या सरफेस एरियाज होते हैं उसके बारे में थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। तो नेक्स्ट स्लाइड में करते हैं। ओके, तो अब समझते हैं Surface Area of Hollow cylinder. Surface Area of Hollow cylinder. तो यहाँ पर मैंने बनाया एक हालो cylinder. यहाँ पर समझिएगा ध्यान से, ये जो येलो कलर का जो बना हुआ है cylinder अंदर से, ये इंटरनल, अ, cylinder है। मतलब कि इंटरनल cylinder मतलब क्या, हालो है ये पूरी तरह से। मतलब येलो के अंदर जो स्पेस है ना वो हालो है, और जो व्हाइट वाला बना हुआ है वो बाहर का सरफेस है, ठीक है। तो ध्यान समझिएगा, इसमें तीन तरह की एरिया निकलती है। मतलब कि जब हालो cylinder रहेगा तब, तो आपको ये जानना पड़, ये समझना ये है कि यहाँ पर जो बीच में है वो पूरी तरह से हालो है, मतलब यहाँ से लेकर के और यहाँ तक ये जो अंदर का जो हिस्सा है वो कंप्लीटली, मतलब येलो के अंदर दो तरह के आप सर्कल देख रहे होंगे, एक व्हाइट वाला सर्कल, एक येलो वाला सर्कल। तो येलो वाले सर्कल के अंदर का जो पूरा यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो होगा वो पूरा हालो है। हालो मतलब खाली है, उसमें कुछ नहीं है। और जो बाहर का जो ये व्हाइट और येलो के बीच में जो एरिया है, ये वाली, ये वाली एरिया है, या फिर ये वाली एरिया है, या इस पूरे cylinder में इधर और इधर होगा, वो पूरी एरिया जो है या पूरा जो वॉल्यूम है वो भरा हुआ है किसी ना किसी ऑब्जेक्ट से, किसी ना किसी चीज़ से, किसी ना किसी मटेरियल से, ठीक है। ये समझ गए आप, ओके ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले समझना होगा आपको, यहाँ से इसका सेंटर ये है, दोनों का सेंटर, दोनों सर्कल का जो सेंटर है वो एक ही होगा, ठीक है। बस Radius में डिफरेंस होगा। ये, ये जो Radius होगा इतना, वो स्मॉल आर होगा, ठीक है, ये होगा स्मॉल आर। लेकिन जो बड़ा वाला होगा, मतलब ये कहने का मतलब कि हम बड़ा वाला यदि बनाएं, अ, यहाँ से हम ये नोट कर लें, यहाँ से लेकर के और यहाँ तक जो Radius होगा इसको हम बोलेंगे कैपिटल आर। कैपिटल आर है यहाँ से यहाँ तक, और स्मॉल आर है यहाँ से यहीं तक, ठीक है। तो यहाँ भी हम Radius दे सकते हैं, यहाँ पर Radius होगा स्मॉल आर यहाँ से, यहाँ से यहाँ तक, ये होगा स्मॉल आर, और जो कैपिटल Radius कैपिटल आर होगा वो होगा आपका यहाँ से लेकर के यहाँ तक, राइट। तो दो तरह के Radius हैं, आपको बस ध्यान देना है कि हमें तीन तरह के एरिया क्या-क्या निकालने होंगे। तो पहली जो एरिया निकालनी होगी वो निकालनी होगी area of the base, area of each base, मतलब या तो इसकी एरिया या फिर ऊपर वाली की area, area of each base. तो किसी एक की एरिया निकाल लेते हैं, दोनों की एरिया सेम ही होगी, तो area of each base equal to क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर जो Base की एरिया निकालनी है वो आपको ये निकालना है। मैं कलर कर रहा हूँ इसको ग्रीन से। ये जो एरिया है आपका, जब Hollow cylinder रहेगा तो येलो जो मैं कलर का सर्कल बनाया हूँ यहाँ पर ना, उसके अंदर का जो एरिया होगा उसको हम नहीं लेंगे, केवल जो ये जो मैं कलर कर रहा हूँ केवल यही एरिया आपको फाइंड करनी है। तो ये बताइए, जब केवल ये, ये, ये जो ग्रीन कलर का मैंने जो सेट किया है केवल उसकी ही एरिया फाइंड करनी है, तो कैसे फाइंड करेंगे? आपको क्या करना पड़ेगा कि कैपिटल आर ले करके, कैपिटल आर लेकर के पाई आर स्क्वायर का यूज करके पूरा इस व्हाइट वाले सर्कल के अंदर का एरिया निकाल लेंगे। उसके बाद ये स्मॉल आर लेकर के येलो कलर का जो सर्कल है उसके अंदर के एरिया निकाल करके बड़े वाले सर्कल के एरिया में से माइनस कर देंगे जब छोटे वाले सर्कल के एरिया, तो ये जो ग्रीन कलर की एरिया है, ग्रीन कलर का जो सेट किया हूँ मैंने रीजन, उसका एरिया निकल जाएगा। और यही एरिया है एरिया ऑफ ईच Base, मैंने इसका, इसका Base, यही Base है मतलब, और उसी Base का एरिया है ये। और यहाँ भी वही है, ये जो ग्रीन कलर का मैं यहाँ पर सेट करूँगा यही इसको ही बोलेंगे Base, और इसका ही एरिया निकाला जाएगा, ठीक है। तो मैंने बता दिया जो वैसे ही निकालेंगे, मतलब कि व्हाइट वाला जो यहाँ पर दिया हुआ है, ये व्हाइट वाला जो सर्कल है, इस व्हाइट वाले सर्कल के एरिया में से इस येलो वाले सर्कल के एरिया माइनस कर देंगे तो ये जो ग्रीन वाली पार्ट है वो पूरा निकल जाएगा, ठीक है। मतलब कि यहाँ पर क्या करना पड़ेगा आपको, pi capital R square minus pi small R square करेंगे जब, तो आपको ये ग्रीनी पार्ट का एरिया का निकल जाएगा। मतलब कि पाई इसमें से कॉमन ले लीजिए और आपको मिल जाएगा capital R square minus small R square, ठीक है। तो यही एरिया हम most of the time use करेंगे यदि हमें निकालना पड़ेगा एरिया ऑफ द Base, किसका, Hollow cylinder का। तो यहाँ ध्यान रखिए Hollow cylinder की बात हो रही है। तो अब इसके आगे बढ़ते हैं। अब एक एरिया है जिसको हम बोलते हैं, आप लोग अभी सुने होंगे पहले वाले में यहाँ पर कि कर्व्ड Surface Area, या फिर इसको बोलते हैं लेटरल Surface Area. तो यहाँ पर हम यूज कर लेते हैं कर्व्ड, या फिर ब्रैकेट में यूज कर लेते हैं लेटरल, कर्व्ड बोलते हैं या फिर बोलते हैं लेटरल Surface Area, ठीक है।
Surface area. तो ये जो Surface Area है वो कर्व्ड होती है, मतलब कि चारों तरफ की कर्व्ड एरिया। तो ये बताइए जो कर्व्ड सरफेस है इसमें, ये Hollow cylinder है, तो ये जो व्हाइट वाला जो बाहर का जो सरफेस होगा कर्व्ड, वो भी एक कर्व्ड सरफेस होगा, और एक अंदर के येलो कलर का जो अंदर का जो सरफेस होगा वो भी होगा इंटरनल कर्व्ड Surface Area. तो external curved surface area plus internal curved surface area, इन दोनों को यदि ऐड करेंगे तब निकलेगा टोटल कर्व्ड Surface Area, क्योंकि यहाँ पे दो तरह के कर्व्ड Surface Area होंगे। तो पहला जो Surface Area होगा कर्व्ड, वो होगा two pi, two pi capital R H, sorry H तो मतलब एक ही रहेगा, जो Height है वो तो Height ही है, टू पाई आर एच। देखिए पहली बार हमने कैपिटल आर लिया तो निकल गया बड़े वाले का, मतलब बाहर वाले का external surface area, curved surface area, plus two pi small R लेंगे यदि, तो आपका अंदर का येलो कलर का जो अंदर का जो इंटरनल कर्व्ड Surface Area है वो निकल जाएगी, और यही दोनों को मिला देंगे तो यही मिलता है आपको कर्व्ड सरफेस, कर्व्ड या लेटरल Surface Area. इसमें से आप क्या कॉमन ले सकते हैं, टू ले सकते हैं कॉमन, पाई ले सकते हैं और एच ले सकते हैं, और जो बचा हुआ है कैपिटल आर प्लस ये स्मॉल are, उसको छोड़ देंगे। तो ये हमारा बन गया फार्मूला जो यूज होगा कर्व्ड Surface Area या फिर लेटरल Surface Area निकालने के लिए। लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि क्वेश्चन में ऐसे पूछ दे कि find the external curved surface area, तो केवल आपको यही निकालना पड़ेगा two pi capital R H. यदि ये पूछ दे कि find the internal curved surface area, तो आपको केवल निकालना पड़ेगा two pi small R H. ठीक है, यहाँ पर मैंने एच डिनोट नहीं किया है, इसको बना देता हूँ मैं, यहाँ से एच ये है। तो हमको समझ में आ गया कि इंटरनल और एक्सटर्नल कर्व Surface Area क्या होता है, और ये कर्व Surface Area यदि पूछेगा तो दोनों को ऐड करना पड़ेगा। ओके, अब आते हैं थर्ड एरिया पर। थर्ड जो एरिया हम फाइंड करते हैं वो निकालते हैं total surface area of the hollow cylinder. तो यहाँ पर करेंगे हम total surface area, total surface area of the hollow cylinder. तो यहाँ पर टोटल Surface Area कैसे निकालेंगे, तो यहाँ पर जितने भी, जितना भी इसका सरफेस होगा बाहर की तरफ दिख रहा होगा उन सब का हम एरिया निकाल करके जोड़ देंगे, उसी को बोलेंगे total surface area, that's it. तो हम यहाँ पर ऐड करते हैं। देखिए पहले पहले जो Surface Area है वो ग्रीन पार्ट का है, ठीक है। तो ग्रीन पार्ट कितना है, ये जो ग्रीन वाला पार्ट है वो इंड का, इंड का जो रिंग की रिंग की तरह का जो सरफेस है, उसका एरिया जो निकाला हूँ मैं यहाँ पर, एरिया ऑफ ईच Base, वो आपका ये है। इसी का दोगुना कर देंगे तो नीचे वाले का और ऊपर वाले का दोनों का ऐड हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम कर्व्ड Surface Area यदि ऐड कर देंगे दोनों वाला, एक्सटर्नल का भी, एक्सटर्नल कर्व Surface Area और इंटरनल कर्व Surface Area, तब निकल जाएगा टोटल Surface Area. तो अब हम यहाँ पर ऐड करते हैं पहले, तो हम लिखेंगे two times area of each base तो Base का जो भी एरिया होगा उसका दो गुना करके हम यहाँ पर ऐड कर देंगे, प्लस, अच्छा पहले पहले हम ये ये काम करें कि पहले हम curved Surface Area ऐड कर लेते हैं, यहाँ पर लिख लेते हैं Curved Surface Area, ठीक है। तो पहले जो लिखते हैं हम यहाँ पर कि curved surface area, curved surface area plus two times area of each base, area of the base, बस ऐसे लिख देते हैं एरिया ऑफ द Base. अब यहाँ पर Curved Surface Area जो मैं लिखा हूँ यहाँ पर ये ये पूरा यूज करेंगे क्योंकि इसका इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों एरिया हम यहाँ पर रखेंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे टू पाई एच और in bracket capital R plus small R, यही होगा Curved Surface Area इतना, या फिर इन इसको भी आप लिखते तो आप इतना ही करते सॉल्व करके, ठीक है। प्लस मैंने पहले ही लिख दिया इसको। अब यहाँ पे टू टाइम्स क्या है, टू टाइम्स है ये वाली area, means two times pi capital R square minus small R square, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ कॉमन ले सकते हैं हम, लेकिन अभी कॉमन नहीं लेंगे, कुछ सॉल्व करेंगे तब लेंगे। तो यहाँ पे हो जाएगा two pi H capital R plus small R plus, देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, आप लोग ये फॉर्मूला पढ़े होंगे A square minus B square equal to होता है A minus B into A plus B, right. तो यहाँ पर आप यदि देखिए यहाँ पर A square minus B square यहाँ पर दिया हुआ है, ए की जगह पे आर है और बी की जगह पे स्मॉल are है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे टू पाई, इसको ब्रेक कर लीजिए इस फॉर्मेट में, means R square minus small R square, capital R square minus small R square हो गया कितना हो जाएगा R minus small R means capital R minus small R और capital R plus small R, ऐसे ब्रेक कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पर कॉमन क्या क्या आ जाएगा, ये two pi two pi common हो जाएगा, तो टू पाई कॉमन कर लेते हैं, ऐसे आर प्लस कैपिटल आर और यहाँ पर capital R plus small R ये भी हो जाएगा कॉमन, तो आर प्लस ये। अब बचा क्या है, पहले वाले में बचा केवल एच, ये हो जाएगा एच प्लस, यहाँ क्या बचा है, यहाँ बचा केवल इतना, तो H plus R small R. तो ये जो फॉर्मूला बना हुआ है ये फॉर्मूला है total surface area, total surface area of the hollow cylinder. लेकिन इसको रटने की जरूरत नहीं है, या फिर रट भी सकते हैं यदि टोटल सरफेस पूछा है तो। कभी-कभी ऐसा होता है कि क्वेश्चन में डायरेक्टली इतना नहीं पूछता, पूछ देता है। यदि मान लीजिए कि ऐसा बोल देगा कि ये जो है ऊपर की तरफ से टोटल हालो है, मतलब ये जो, ये जो ऊपर वाला जो इंड का जो एरिया ऑफ द Base निकालेंगे आप, उसको छोड़ दीजिएगा, तो आपको थोड़ा सा यहाँ पर कुछ मेंटेन, कुछ मतलब कि मेंड करना पड़ेगा, कुछ अलग तरीके से इसकी एरिया फाइंड करनी पड़ेगी। इसीलिए क्वेश्चन को पहले समझ करके सॉल्व करिएगा, डायरेक्टली यही फॉर्मूला अप्लाई मत कर दीजिएगा, नहीं तो गलत हो जाएगा। आपको यदि ये लगेगा कि टोटल सरफेस पूछा है तब डायरेक्टली आप इसको यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
लेकिन कुछ अलग थोड़ा सा मोटिव कुछ चेंज किया होगा उसमें, कहीं पर छेद कर दिया होगा, मान लीजिए सर्कुलर, मान लीजिए कर्व Surface Area में आपका एक सर्कल बना करके कह दिया कि यहाँ पे ये भी खाली है, तो इसकी Surface Area तो जोड़ेंगे नहीं, है कि नहीं, तो उसको माइनस करना पड़ेगा। ये सब भी सोचना पड़ेगा आपको सॉल्व करते समय। तो ये सारे ध्यान रखते हुए यदि आप ये सारा कॉन्सेप्ट समझ गए हैं तो अब एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे हम, तो आप आसानी से समझ जाएंगे, सारे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, और हम साथ रहेंगे आपके, क्वेश्चन सारे सॉल्व करेंगे, और आपको कोई भी दिक्कत होगी तो आप मुझे बताइएगा, और दिक्कत नहीं भी है तब भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए कुछ ना कुछ, ताकि मुझे इंस्पिरेशन मिलती रहे और मैं आपके लिए वीडियोज बनाता रहूँ। तो आप सभी को नमस्कार, thank you so much, bye.